ये हमारा है M C S two three zero digital image processing and computer vision का असाइनमेंट। इसमें अभी हमने मात्र एक क्वेश्चन किया है। वैसे तो हम क्वेश्चन जो है वो पूरा तैयार कर रहे हैं, तो वो इस तरह से है। तो मतलब जैसे इसमें क्या होता है, मैथमेटिकल है तो इसमें टाइपिंग होता है, इक्वेशन सेट करना पड़ता है, और असाइनमेंट तो ऐसा नहीं है कि जनरल क्वेश्चन है तो उसको हम तैयार कर रहे हैं, बट आप लोग खुद से भी अपना किसी सोर्स से कर सकते हो। तो ये पहला क्वेश्चन मैंने एक सैंपल दिया है, ये एट मार्क्स के लिए, एवरेज हर क्वेश्चन एट मार्क्स के लिए है। तो जैसे how digital image relate to signal, तो आपको डिजिटल इमेज और सिग्नल में जो रिलेशन है उसके लिए एक पैराग्राफ लिखना है। उसके बाद कहा कि define one D and and two D signals, तो यहाँ नीचे आ जाओगे तो वन डी और टू डी सिग्नल के बारे में बताया गया है। और कहता है explain how a two D image is expressed in term of two D signal, मतलब टू डी इमेज को टू डी सिग्नल में आपको कैसे बनाना है, ठीक है। तो उसके लिए हमने क्या लिया है, टू डी सिग्नल लिया है। और टू डी सिग्नल को जैसे क्या होता है कि टू डी इमेज को सिग्नल में भी कर सकते हो, सिग्नल को इमेज में भी किया जा सकता है। तो उसको इस तरह से हम लोग लगा दिए हैं। उसके बाद जो हमारा इसमें भी जैसे एफ इंटेंसिटी होता है तो वो इंटेंसिटी इंटेंसिटी रहेगा। और ये जो है ना, ये डॉट जो देख रहे हो, ये इमेज का पिक्सल हुआ। तो जैसे कोऑर्डिनेट जैसे फीड होता है मैट्रिक्स में या किसकी भी में, जैसे कंप्यूटर ग्राफिक्स में कोऑर्डिनेट फीड होता है, उसी तरह से ये कोऑर्डिनेट फीड हुआ। तो ये इधर से जीरो जीरो से स्टार्ट होगा, इधर जाएगा, ये इधर। और ये जो है ना एम एन, ये इमेज के केस में किया गया है, ठीक है। क्योंकि हमने क्या किया कि जो इमेज है उसको सिग्नल में किया, सिग्नल को इमेज में किया, तो आप इसको इस तरह से यही इसका आंसर होगा। उसके बाद कहता है pixel intensity is also quantise, तो अगर मतलब जैसे हम कितना पिक्सल सीट कर रहे, सेट कर रहे हैं तो उसके आधार पर हम अपना बीट वगैरह जो है एट बीट पर पिक्सल या जो भी जितना बीट आप सेट करोगे उसके अकॉर्डिंग वो आप कह सकते हो। तो ये आपका फर्स्ट क्वेश्चन हो गया, लिखना स्टार्ट कीजिए और क्वेश्चन हम आगे, और आप लोग कमेंट कीजिए क्योंकि ये दो चार स्टूडेंट के लिए इतना मेहनत करना मुश्किल है रहता है। तो अगर ज़्यादा आदमी को चाहिए तो ज़्यादा कमेंट कीजिए ताकि मेरे को पता चले, नहीं तो हम फिर अपना Telegram पर डाल देंगे और वीडियो का कोई लफड़ा नहीं रहेगा। ठीक है, धन्यवाद।